और इसी बीच संभल हिंसा को लेकर और इस पूरे सर्वे को लेकर समाजवादी पार्टी के नेता ST Hasan का बयान सामने आया है। ST Hasan का कहना यह है कि सर्वे की रिपोर्ट में चाहे जो आ जाए, मस्जिद यहाँ पर है और रहेगी, ये यहाँ से नहीं हटने वाली। उन्होंने सरकार प्रशासन से भी ये कहा कि अफवाहों पर रोक लगनी चाहिए।
कोर्ट के मामलात हैं। मैंने अभी आपको बताया ही कि कुछ भी रिपोर्ट पेश हो जाए, मस्जिद थोड़ी डिमोलिश होगी। क्यों परेशान हो रहे हैं सब लोग? रिपोर्ट चाहे पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो। हाँ, अगर कोई आदमी बिल्कुल ही बेईमानी पे ही उतर आया हो तो मैं आपके माध्यम से ये कहना चाहूँगा कि अमन की चाबी इंसाफ के पास है। अगर इंसाफ नहीं होगा तो अमन कायम नहीं रहा जा सकता। अलर्ट भी होना चाहिए और अफवाहों पे भी कंट्रोल करना चाहिए। पूरे मुरादाबाद में ये अफवाह उड़ी हुई है कि sambhal की jama masjid में नमाज नहीं होगी, जबकि नमाज होगी, लेकिन कड़ी सुरक्षा में होगी। कड़ी सुरक्षा में सब लोगों को देखा जाएगा और सब लोगों की तलाशी वगैरह भी होगी। घबराने की ज़रूरत नहीं है। मस्जिद में जाएं, अल्लाह के हुजूर पेश होकर इबादत करें और अमन चैन के लिए दुआ करें।